नमस्कार प्यारे बच्चों, अर्थशास्त्र की कक्षा में आप सबका स्वागत है। पिछली कक्षा में आपका आंकड़ों के स्रोतों एवं आंकड़ों के संग्रह की विधा से परिचय कराया था, जिसमें हमने आंकड़ों के प्राथमिक स्रोत व द्वितीय स्रोत तथा आंकड़ों के संग्रह की विधियों, व्यक्तिगत साक्षात्कार, डाक द्वारा प्रश्नावली भेजना तथा टेलीफोन साक्षात्कार के बारे में जाना था। साथ ही हमने एक अच्छी प्रश्नावली की गुणों को भी समझा था। इस कक्षा में चर्चा को आगे बढ़ाते हुए सर्वेक्षण के प्रकार तथा द्वितीयक आंकड़ों के स्रोतों के बारे में जानेंगे। आंकड़ों के महत्व को देखते हुए सही तथा उद्देश्य के अनुरूप आंकड़ों का संग्रह काफ़ी हद तक सर्वेक्षण की गुणवत्ता पर निर्भर करता है। जैसे खानसामा भोजन पकाते समय स्वाद की जांच करता है तथा कमियों को दूर करके स्वादिष्ट भोजन बनाता है, उसी प्रकार सर्वेक्षण की प्रक्रिया में प्रारंभिक जांच बहुत महत्वपूर्ण है। सर्वेक्षण की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए एक छोटे समूह पर सर्वेक्षण करके प्रश्नावली तथा चयन किए गए आंकड़े संग्रह की विधियों की जांच करके कमियों को दूर किया जाता है। इस प्रकार के सर्वेक्षण को प्रायोगिक सर्वेक्षण कहते हैं। आइए जानते हैं प्रायोगिक सर्वेक्षण क्यों ज़रूरी है। शोधकर्ता द्वारा शोध के उद्देश्यों के अनुरूप सर्वेक्षण के लिए प्रश्नावली तैयार हो जाने के पश्चात सबसे पहले इसकी जांच कर लेनी चाहिए। इसके लिए प्रश्नावली का प्रयोग एक छोटे समूह का सर्वेक्षण करके देख लिया जाना चाहिए। इस प्रकार की जांच के लिए किया जाने वाला सर्वेक्षण को प्रायोगिक सर्वेक्षण या प्रश्नावली की पूर्व परीक्षा के रूप में जाना जाता है। प्रायोगिक सर्वेक्षण वास्तविक सर्वेक्षण के बारे में प्रारंभिक अनुमान लगाने में सहायक होता है। इससे प्रश्नों की कमियों का पता चल जाता है। प्रश्नों की त्रुटियां पता चलने पर उन्हें दूर करके सर्वेक्षण की गुणवत्ता को बेहतर किया जा सकता है। प्रायोगिक सर्वेक्षण से हम यह जान पाते हैं कि प्रश्न सर्वेक्षण के उद्देश्य के लिए कितना उपयुक्त है। इससे अनावश्यक प्रश्नों को हटा दिया जाता है तथा प्रश्नों को सुधार कर आंकड़ों की अनुकूलता को बढ़ाया जा सकता है। इस प्रक्रिया के दौरान होने वाली लागत तथा समय से वास्तविक सर्वेक्षण में आने वाली लागत तथा लगने वाले समय का अनुमान लगाया जा सकता है तथा संसाधनों की उपलब्धता के अनुसार आंकड़ों के संग्रह की विधि में परिवर्तन करके उसे अपनी लागत के अनुरूप किया जा सकता है। यदि लागत बढ़ रही है तो लागत घटाने के लिए व्यक्तिगत साक्षात्कार के स्थान पर टेलीफोन साक्षात्कार का प्रयोग किया जा सकता है। प्रायोगिक सर्वेक्षण से गणनाकार सर्वेक्षक की कार्यदक्षता तथा उसके द्वारा सामना की गई मुश्किलों का अनुमान हो जाता है। शोधकर्ता इनके अनुरूप निर्देशों में परिवर्तन या परिस्थिति के अनुसार इन्हें स्पष्ट कर सकता है।
यह सब काफ़ी कुछ ऐसा ही है जैसे अपने नए वस्त्र खरीदने से पहले आप उन्हें पहनकर परीक्षण करते हैं। सही फिटिंग ना होने पर आप उनमें सुधार करवाते हैं, जैसे पैंट की लंबाई को कम करवाकर आप उसमें सुधार करने के पश्चात उसे मुख्य कार्यक्रम में पहनते हैं। अब आपको लग रहा होगा कि शोधकर्ता शोध के लिए तैयार है, उसके पास एक अच्छी प्रश्नावली है तथा उसने यह निर्णय ले लिया है कि किस विधि से अपने आंकड़े संग्रह करने हैं। शोधकर्ता ने सर्वेक्षण की पूरी योजना बना ली है, किंतु सर्वेक्षण से संबंधित कुछ और निर्णय लेने बाकी हैं। शोधकर्ता को यह चयन करना पड़ेगा कि जनगणना करनी है या प्रतिदर्श सर्वेक्षण करना है। प्रतिदर्श सर्वेक्षण में प्रतिदर्श का चुनाव कैसे करना है, यादृच्छिक प्रतिचयन से या अयादृच्छिक प्रतिचयन से। इन विषयों पर विस्तार से चर्चा करने से पूर्व आइए एक उदाहरण पर विचार करते हैं। मान लीजिए आपके विद्यालय में 1200 विद्यार्थी हैं। विद्यालय आने जाने के लिए प्रयोग किए जाने वाले यातायात के दौरान आपकी सुरक्षा के लिए नीति बनाना चाहता है विद्यालय। इस निर्णय को लेने के लिए विद्यालय आंकड़े संग्रह करना चाहता है। इसके लिए यह जानना ज़रूरी है कि आप विद्यालय कैसे आते जाते हैं। विद्यालय के पास दो विकल्प हैं। पहला विकल्प यह है कि प्रत्येक विद्यार्थी से उसके विद्यालय आने जाने संबंधी जानकारी प्राप्त की जाए, या दूसरा विकल्प यह है कि हर कक्षा से केवल कुछ विद्यार्थियों के संबंध में सूचना एकत्र की जाए जो सबका प्रतिनिधित्व करते हैं। उनसे प्राप्त सूचना के आधार पर निर्णय ले लिया जाए तथा सभी विद्यार्थियों पर लागू कर दिया जाए। सांख्यिकी में पहली विधि को जनगणना या सेंसस तथा दूसरी विधि को प्रतिदर्श सर्वेक्षण सैंपल सर्वे कहा जाता है। आप चित्र में देख सकते हैं, समष्टि या जनसंख्या बड़े गोले में दिखाए गए हैं और उसी का एक छोटा सा भाग प्रतिदर्श कहलाता है। इन विधियों को समझने से पहले हमें जनसंख्या या समष्टि तथा प्रतिदर्श शब्दों का अर्थ समझना होगा। आमतौर पर जनसंख्या शब्द का प्रयोग एक क्षेत्र विशेष में रहने वाले कुल व्यक्तियों के लिए किया जाता है, जैसे भारत की जनसंख्या, दिल्ली की जनसंख्या या किसी गांव की जनसंख्या। किंतु यहाँ पर जनसंख्या उन सभी मदों के समूह को कहा जाता है जिनके विषय में हम सूचना एकत्र करके निर्णय लेना चाहते हैं। जैसे अभी प्रयोग किए गए उदाहरण में विद्यालय के 1200 विद्यार्थी शोध की जनसंख्या या समष्टि हैं। किसी पार्क में लगे सभी वृक्षों पर किया जाने वाला सर्वेक्षण के अंतर्गत उस पार्क में लगे सभी वृक्ष शोध की जनसंख्या है। शोध की जनसंख्या केवल व्यक्ति के लिए प्रयोग नहीं होता, अभी अपितु सभी प्रकार की मदों के लिए होता है। आइए समष्टि का अर्थ जानते हैं।
सांख्यिकी में समष्टि शब्द का तात्पर्य अध्ययन क्षेत्र के अंतर्गत आने वाली सभी मदों या इकाइयों की समग्रता से है। इस प्रकार हम कह सकते हैं समष्टि एक ऐसा समूह है जिस पर किए जाने वाले शोध या अध्ययन के परिणाम लागू हो सके। सर्वेक्षण के उद्देश्य के अनुसार किसी समष्टि के अंतर्गत सदैव ऐसी सभी व्यष्टि या इकाइयाँ आती हैं जिनमें कुछ विशेषताएँ या विशेषताओं का समूह होता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं जनसंख्या तथा समष्टि सर्वेक्षण की दृष्टि से एक दूसरे के पर्यायवाची है। प्रतिदर्श का क्या अर्थ है? प्रतिदर्श समष्टि का एक खंड या समूह होता है जो समष्टि से छोटा होता है तथा अपेक्षाकृत कम लागत एवं कम समय में समष्टि के बारे में पर्याप्त सही सूचनाएँ प्रदान करने में सक्षम होता है। इन सूचनाओं के आधार पर निष्कर्ष निकाले जाते हैं तथा वह समष्टि पर लागू कर दिए जाते हैं। जो उदाहरण अभी हमने लिया था उसमें कक्षा से चुने गए कुछ बच्चे जिनसे सूचनाएँ प्राप्त करके विद्यालय के सभी विद्यार्थियों के लिए योजनाएँ बनाई जा सकती है, प्रतिदर्श का उदाहरण है। आइए अब हम जनगणना तथा प्रतिदर्श सर्वेक्षण पर विस्तार से चर्चा करते हैं। जनगणना क्या है? वह सर्वेक्षण जिसके अंतर्गत जनसंख्या के सभी तत्व शामिल होते हैं उसे जनगणना या पूर्ण गणना की विधि कहा जाता है। जनगणना विधि में शोध से संबंधित जनसंख्या या समष्टि के प्रत्येक मद के संबंध में आंकड़े संग्रहित किए जाते हैं तथा इन सभी आंकड़ों के आधार पर निष्कर्ष निकाले जाते हैं। इस विधि की प्रमुख विशेषता यह होती है कि इसके अंतर्गत संपूर्ण जनसंख्या की प्रत्येक व्यक्तिगत इकाई को शामिल करना होता है। समष्टि की किसी भी इकाई को छोड़ने की अनुमति इस विधि में नहीं होती है। आपने भारत की जनगणना के बारे में तो सुना होगा। इसमें प्रत्येक दस वर्ष के पश्चात भारत के प्रत्येक निवासी से संबंधित आंकड़े एकत्र किए जाते हैं। घर घर जाकर पूरे भारत के प्रत्येक परिवार से जन्म एवं मृत्यु दर, साक्षरता, श्रमिक संख्या, प्रत्याशित आयु, जनसंख्या के आकार एवं संरचना आदि के जनसांख्यिकीय आंकड़े जुटाए जाते हैं तथा इनका प्रयोग सरकार द्वारा, शोधकर्ताओं द्वारा, शिक्षाविदों द्वारा तथा औद्योगिक जगत द्वारा इनके आधार पर नीतियाँ तथा योजना बनाने के लिए किया जाता है। भारत में पिछली जनगणना फरवरी 2011 में की गई थी। शोध के उद्देश्य के अनुरूप आंकड़ों के संग्रह के लिए जनगणना विधि का प्रयोग तब किया जाता है जब गहन अध्ययन की आवश्यकता होती है तथा शुद्धता और विश्वसनीयता से कोई समझौता नहीं किया जाता है। उदाहरण के लिए कक्षा में किसी विषय की जांच करने के लिए सभी विद्यार्थियों से प्रश्न पूछे जाना तथा उसके आधार पर निर्णय लेना।
फल खरीदते समय प्रत्येक फल की जांच करना, किसी खास दवाई के प्रत्येक उपभोक्ता से जानकारी एकत्र करना तथा इसके आधार पर उस दवाई के प्रभाव के बारे में निर्णय लेना आदि जनगणना के उदाहरण हैं। जनगणना विधि किस प्रकार के शोध या अनुसंधान में उपयुक्त रहती है, आइए अब यह जानते हैं। यह निर्णय लेने के लिए कि शोधकर्ता किस स्थिति में जनगणना विधि का प्रयोग करे, हम उन परिस्थितियों को जानते हैं जिनमें जनगणना विधि सबसे अधिक उपयुक्त रहती है। पहली, जनगणना विधि ऐसे शोध में अधिक उपयुक्त रहती है जिसका क्षेत्र सीमित होता है या समष्टि का आकार छोटा होता है। बड़े क्षेत्र में धन, श्रम तथा समय अधिक लगने के कारण इस विधि का प्रयोग कम किया जाता है। दूसरा, ऐसा शोध जिसमें समष्टि में विभिन्न गुणों वाली विजातीय इकाइयों से संबंधित आंकड़े संग्रह किए जाते हैं तथा इसमें एकरूपता का अभाव होता है। ऐसी स्थिति में कुछ इकाइयाँ संपूर्ण समष्टि की प्रतिनिधि नहीं होती हैं तथा उनके आधार पर लिया गया निर्णय समष्टि पर लागू नहीं किया जा सकता है। तीसरा, इस प्रकार के अनुसंधान या शोध जिनमें गहन अध्ययन की आवश्यकता होती है, उन्हें जनगणना विधि का प्रयोग किया जाना चाहिए। जनगणना विधि में प्रत्येक इकाई से विस्तृत जानकारी प्राप्त की जाती है, जिससे समस्या का गहन अध्ययन संभव हो जाता है। भारत की जनगणना इसका एक सटीक उदाहरण है। चौथा, जिस अध्ययन में उच्च स्तर की शुद्धता तथा विश्वसनीयता की आवश्यकता होती है, उसमें जनगणना उपयुक्त रहती है। जैसे एक नई दवाई की खोज करने के दौरान किए जाने वाले प्रयोग में प्रत्येक व्यक्ति जिसने भी उस दवाई का प्रयोग किया है, संबंधी संख्यात्मक तथ्य इकट्ठे किए जाते हैं तथा सभी से प्राप्त आंकड़ों के आधार पर दवाई को स्वीकृति प्रदान की जाती है। जनगणना विधि के लाभ। पहला, जनगणना विधि में पक्षपात की कम संभावना होती है। जनगणना विधि में जनसंख्या की प्रत्येक इकाई से सूचना एकत्र की जाती है तथा इसमें इकाइयों के चुनाव की आवश्यकता नहीं पड़ती। इसलिए इस विधि में इकाइयों के चयन करने में होने वाले पक्षपात की संभावना नहीं होती। दूसरा, इस विधि में उच्च स्तर की शुद्धता तथा विश्वसनीयता पाई जाती है। जनगणना विधि में समष्टि की प्रत्येक इकाई का अध्ययन किया जाता है तथा इसमें किसी भी इकाई के लिए अनुमान नहीं लगाया जाता। आंकड़ों में प्रत्येक इकाई की वास्तविक सूचना होती है, इसलिए इसमें उच्च स्तर की शुद्धता तथा विश्वसनीयता पाई जाती है। तीसरा, यह विधि विजातीय इकाइयों के अध्ययन में सहायक होती है।
समष्टि में विजातीय इकाइयाँ होने पर जनगणना विधि का ही प्रयोग किया जा सकता है, क्योंकि आंकड़ों का विषम वितरण होने पर एक छोटे समूह के आधार पर लिया गया निर्णय समष्टि पर लागू नहीं होता। चौथा, समष्टि का गहन तथा विस्तृत अध्ययन जनगणना विधि में ही संभव है। समष्टि की गहन तथा विस्तृत जानकारी प्राप्त करने के लिए जनगणना विधि सर्वोत्तम रहती है। व्यक्ति विशेष की गहन तथा विस्तृत जानकारी प्राप्त करने के लिए हम प्रतिदर्श विधि का इस्तेमाल कर सकते हैं, किंतु समष्टि के गहन तथा विस्तृत जानकारी को हम जनगणना विधि के द्वारा ही प्राप्त कर सकते हैं। जनगणना विधि की कमियाँ। पहला, जनगणना विधि बहुत खर्चीली होती है। इसमें समष्टि की प्रत्येक इकाई से सूचनाएँ प्राप्त की जाती हैं, जिसके लिए अधिक धन की आवश्यकता होती है। इसमें प्रशिक्षित गणनाकारों की अधिक संख्या में आवश्यकता होती है। इनके प्रशिक्षण पर धन व्यय होता है। अधिक संख्या में प्रश्नावली छपवानी पड़ती है। यातायात पर भी अधिक धन व्यय करना पड़ता है। दूसरा, जनगणना विधि में अधिक समय लगता है। समष्टि की प्रत्येक इकाई से जानकारी एकत्र करने में उत्तरदाताओं की संख्या बढ़ जाती है तथा उसी अनुपात में लगने वाला समय भी बढ़ जाता है। यही कारण है कि भारत में जनसंख्या 10 वर्ष के पश्चात की जाती है। तीसरा, जनगणना विधि में अधिक मानव शक्ति की आवश्यकता होती है। यदि क्षेत्र बड़ा हो तथा मदों की संख्या अधिक हो तो आंकड़े संग्रह करने के लिए अधिक सर्वेक्षकों की आवश्यकता होगी। सर्वेक्षकों के कार्य देखने के लिए निरीक्षकों की आवश्यकता भी होती है तथा इन दोनों को प्रशिक्षण देने के लिए प्रशिक्षकों की आवश्यकता होती है। इस प्रकार मानव शक्ति की आवश्यकता बढ़ती जाती है। चौथा, विशाल क्षेत्र में अनुसंधान करने के लिए जनगणना विधि का प्रयोग सामान्यतः नहीं किया जाता है। ऐसी स्थिति में सभी मदों से संपर्क करना संभव नहीं होता। केवल सरकारी तंत्र जैसा संसाधनों से संपन्न विशाल संगठन जनगणना का प्रयोग कर सकता है, जहां धन, मानव संसाधन की कोई कमी नहीं है। दूसरा विधि है प्रतिदर्श सर्वेक्षण। सर्वेक्षण की वह विधि जिसमें समष्टि के एक खंड या एक छोटे समूह जो समष्टि का प्रतिनिधित्व करता है से संबंधित सूचना प्राप्त की जाती है। इन आंकड़ों का विश्लेषण करके निष्कर्ष निकाला जाता है।
और इन निष्कर्ष को संपूर्ण समष्टि पर लागू किया जाता है। प्रतिदर्श सर्वेक्षण कहलाता है। एक आदर्श प्रतिदर्श सामान्यतः समष्टि से छोटा होता है तथा अपेक्षाकृत कम लागत एवं कम समय में समष्टि के बारे में पर्याप्त सही सूचनाएँ प्रदान करने में सक्षम होता है। अधिकतर सर्वेक्षण प्रतिदर्श सर्वेक्षण ही होते हैं। सांख्यिकी में इन्हें कई कारणों से प्राथमिकता दी जाती है। प्रतिदर्श सर्वेक्षण कम खर्च में एवं अल्प समय में पर्याप्त विश्वसनीय या सही सूचनाएँ उपलब्ध करा सकता है। समष्टि से छोटा होने के कारण प्रतिदर्श सर्वेक्षण में गहन पूछताछ के द्वारा अधिक सूचनाएँ संग्रहित की जा सकती हैं। इस कार्य में सर्वेक्षकों की कम आवश्यकता पड़ती है, जिससे धन तथा समय दोनों की बचत होती है। आप अपने आम जीवन में इस विधि का कई बार प्रयोग करते हैं। अनाज खरीदते समय आप अनाज की बोरी से थोड़ा सा अनाज देखकर अनाज की पूरी बोरी के विषय में निर्णय कर लेते हैं। कक्षा में पाठ पढ़ाने के पश्चात शिक्षक कुछ विद्यार्थियों से प्रश्न पूछकर पढ़ाई गई विषय सामग्री की जांच कर लेता है। रक्त की जांच करने के लिए रक्त की कुछ बूंदों से संपूर्ण शरीर के संबंध में निर्णय लिया जा सकता है। यह सभी प्रतिदर्श सर्वेक्षण के उदाहरण हैं। प्रतिदर्श सर्वेक्षण विधि किस प्रकार के शोध या अनुसंधान में उपयुक्त रहती है, आइए इस पर चर्चा करते हैं कि किन परिस्थितियों में शोधकर्ता को प्रतिदर्श सर्वेक्षण का प्रयोग करना सही रहता है। पहला, जब अनुसंधान का क्षेत्र विस्तृत होता है तथा शोधकर्ता के लिए सभी इकाइयों से सूचना प्राप्त करना कठिन होता है, ऐसी स्थिति में प्रतिदर्श सर्वेक्षण एक छोटे समूह से सूचनाएं प्राप्त करके निर्णय निकालने में सक्षम होता है। दूसरा, जहां समष्टि की सभी इकाइयां सजातीय होती हैं, वहां सभी इकाइयों से सूचनाएं प्राप्त करने में कोई लाभ नहीं है। जैसे एक किलो चावल खरीदने के लिए आप प्रत्येक चावल की जांच नहीं करते हैं, केवल कुछ चावल के दाने देखकर ही चावल की गुणवत्ता का अनुमान लगा लेते हैं। तीसरा, जब शोध में उच्च स्तर की शुद्धता की आवश्यकता नहीं होती है, तब प्रतिदर्श सर्वेक्षण सबसे उपयुक्त रहता है। सामाजिक, आर्थिक तथा मानव व्यवहार संबंधी विषयों पर शोध के लिए प्रतिदर्श सर्वेक्षण सर्वोत्तम रहता है। चौथा, संसाधनों के अभाव में प्रतिदर्श सर्वेक्षण उपयुक्त रहता है। इसमें समष्टि की एक छोटे भाग से आंकड़े प्राप्त किए जाते हैं, इसलिए इसमें लगने वाला समय, श्रम तथा धन की बचत होती है। अब जानते हैं कि प्रतिदर्श सर्वेक्षण के क्या लाभ हैं। पहला लाभ यह है कि प्रतिदर्श सर्वेक्षण विधि कम खर्चीली होती है।
तथा इस विधि में सर्वेक्षकों की छोटी टोली की ज़रूरत होती है। प्रश्नावली भी कम छपवानी पड़ती है, क्योंकि समष्टि के केवल एक छोटे समूह से सूचनाएँ एकत्र करी जाती है। दूसरा, प्रतिदर्श सर्वेक्षण में समय की बचत होती है। इससे अल्प समय में पर्याप्त विश्वसनीय तथा सही सूचनाएँ प्राप्त की जा सकती हैं। सही समय पर निर्णय लेने से परिणाम और बेहतर हो जाते हैं। तीसरा, प्रतिदर्श सर्वेक्षण विज्ञान पर आधारित है तथा इसमें त्रुटियों की पहचान करके उन्हें दूर करना आसान होता है। चौथा, प्रतिदर्श सर्वेक्षण के लिए चुना गया प्रतिदर्श समष्टि से छोटा होता है, अतः सघन और विस्तृत पूछताछ के द्वारा अधिक विस्तृत सूचनाएँ संग्रहित की जा सकती हैं। पांचवा, प्रतिदर्श सर्वेक्षण का प्रबंधन अपेक्षाकृत सरल होता है। इसके लिए गणनाकारों की कम संख्या में आवश्यकता होती है, जिन्हें आसानी से प्रशिक्षित किया जा सकता है तथा उनके कार्य को देखने के लिए निरीक्षक भी कम चाहिए। इनके कार्य पर आसानी से निगरानी रखी जा सकती है। प्रतिदर्श सर्वेक्षण की कमियां। पहली कमी, आदर्श प्रतिदर्श के चयन की संभावना कम होती है, इसलिए प्रतिदर्श के आधार पर लिए गए निर्णय समष्टि के लिए शत प्रतिशत सही नहीं होते। दूसरा, प्रतिदर्श सर्वेक्षण में प्रतिदर्श के चुनाव में पक्षपात की संभावना बनी रहती है, क्योंकि अनुसंधानकर्ता उन इकाइयों को प्रतिदर्श के रूप में चुनता है जो उसे पसंद होते हैं या उसके आसपास होते हैं। तीसरी, प्रतिदर्श सर्वेक्षण में विजातीय इकाइयाँ होने पर यदि छोटे प्रतिदर्श का चुनाव किया जाता है तब परिणाम गलत निकलने की संभावना बनी रहती है। ऐसे निकाला गया निष्कर्ष समष्टि पर लागू नहीं होता। चौथा, प्रतिदर्श सर्वेक्षण विज्ञान आधारित तकनीक है। इसके प्रयोग के लिए अनुसंधानकर्ता को विशिष्ट ज्ञान की आवश्यकता होती है। सामान्य तौर पर चुने गए प्रतिदर्श विषम वितरण वाले होते हैं। इनकी पहचान करना तथा इन्हें सम वितरण में बदलने के लिए विशेष ज्ञान की आवश्यकता होती है, जो सभी के पास नहीं होता। अब प्रश्न यह उठता है कि प्रतिदर्श का चयन कैसे करें। प्रतिदर्श चुनने के दो तरीके हैं। पहला यादृच्छिक प्रतिचयन तथा दूसरा अयादृच्छिक प्रतिचयन। आइए इन दोनों तरीकों के बारे में विस्तार से चर्चा करते हैं।
यादृच्छिक प्रतिचयन, जिसे अंग्रेजी में रैंडम सैंपलिंग भी कहते हैं, जब समष्टि की प्रत्येक इकाई को चुने जाने की समान अवसर प्राप्त होते हैं, यादृच्छिक प्रतिचयन कहलाता है। इसमें प्रत्येक इकाई के चुने जाने की समान संभावना होती है और चुना गया व्यक्ति ठीक वैसा ही होता है जैसा कि नहीं चुना गया व्यक्ति। सरल शब्दों में कहें तो यादृच्छिक प्रतिचयन वह होता है जहां समष्टि प्रतिदर्श समूह से व्यक्तिगत इकाइयों को बिना किसी भेदभाव के चुना जाता है। इस विधि को लॉटरी विधि के नाम से भी जाना जाता है। यह सारणी प्रकाशित रूप में तथा सॉफ्टवेयर पैकेज के रूप में उपलब्ध होती है। चुनाव के दिनों में दिखाए जाने वाला एग्जिट पोल, जिसे हम निर्गम मतदान भी कहते हैं, यादृच्छिक प्रतिचयन पर ही आधारित होता है। इसमें मतदाताओं के प्रतिदर्श द्वारा प्राप्त आंकड़ों से चुनाव जीतने वाले उम्मीदवार के बारे में पूर्वानुमान लगाया जाता है। यादृच्छिक प्रतिचयन कई प्रकार का होता है, जैसे पहला, सरल यादृच्छिक प्रतिदर्श, दूसरा, स्तरित प्रतिदर्श, तीसरा, व्यवस्थित प्रतिदर्श, चौथा, क्षेत्र प्रतिदर्श तथा पांचवा, बहुस्तरीय प्रतिदर्श। यादृच्छिक प्रतिचयन सांख्यिकीय नियमितता के नियम पर आधारित है। यह नियम हमें बताता है कि समष्टि से मदों के यादृच्छिक प्रतिचयन द्वारा एक प्रतिनिधि प्रतिदर्श चुने जाने की काफ़ी संभावना है। समष्टि से यादृच्छिक रूप से चुने गए प्रतिदर्श के संगठन और लक्षण औसतन वही होते हैं जो समष्टि के होते हैं। सांख्यिकीय नियमितता का नियम तभी प्रभावी होता है जब दो शर्तें पूरी हो जाएं। पहला, प्रतिदर्श के लिए मदों का चयन यादृच्छिक होना चाहिए। इसका अर्थ है कि समष्टि के प्रत्येक मद का प्रतिदर्श में चुने जाने का संयोग समान होना चाहिए। दूसरा, प्रतिदर्श में सम्मिलित किए जाने के लिए मदों की संख्या पर्याप्त मात्रा में बड़ी होनी चाहिए ताकि प्रतिदर्श पर्याप्त रूप से प्रतिनिधित्व करे। दूसरा, अयादृच्छिक प्रतिचयन, नॉन रैंडम सैंपलिंग। प्रतिदर्श सर्वेक्षण के लिए प्रतिदर्श चुनने की वह प्रक्रिया जिसमें समष्टि की सभी इकाइयों के चुने जाने की समान संभावनाएं नहीं होती, उसे अयादृच्छिक प्रतिचयन कहते हैं। इसमें सर्वेक्षक की सुविधा या निर्णय की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है।
इस प्रतिदर्श को अपने निर्णय, उद्देश्य, सुविधा या नियत मात्रा के आधार पर चुना जाता है। इसमें चुनी गई इकाइयों के चुने जाने के अवसर नहीं चुनी गई इकाई से अधिक होते हैं। उदाहरण के लिए महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा के प्रभाव के अध्ययन के लिए शोधकर्ता 500 परिवारों में से 50 ऐसे परिवारों का चुनाव करता है जो या तो उसके मित्र हैं या उसके परिचित हैं तथा उनसे सूचनाएँ एकत्र करके शोधकर्ता सुविधाजनक तरीके से निष्कर्ष निकालता है। इसमें प्रतिदर्श का चुनाव पूर्वाग्रह से ग्रसित हो जाता है। अयादृच्छिक प्रतिचयन द्वारा चुने गए प्रतिदर्श में संवितरण नहीं होता है। इस प्रकार के प्रतिचयन से प्राप्त परिणाम समष्टि के प्रतिनिधि नहीं होते हैं। अयादृच्छिक प्रतिचयन कई प्रकार का होता है, जैसे पहला सविचार प्रतिदर्श, दूसरा स्तरित प्रतिदर्श, तीसरा व्यवस्थित प्रतिदर्श, चौथा अभ्यांश यानी कोटा प्रतिदर्श तथा पांचवा सुविधा अनुसार प्रतिदर्श। सर्वेक्षण की इतनी योजना के बावजूद कुछ त्रुटियाँ रह जाती हैं, जिन्हें सांख्यिकीय त्रुटियाँ कहते हैं। आइए हम इनके बारे में जानते हैं। सर्वेक्षण के दौरान तथा विश्लेषण करते समय शोधकर्ता को अनेक प्रकार की त्रुटियों का सामना करना पड़ता है, जिनसे शोध का परिणाम प्रभावित होता है। सांख्यिकीय त्रुटियाँ, जिन्हें विभ्रम भी कहा जाता है, इनसे अभिप्राय किसी मद के वास्तविक मूल्य तथा अनुमानित मूल्य के अंतर से होता है। शोध में त्रुटियों का होना अनिवार्य है, क्योंकि अनुमान प्राय प्रतिदर्श पर आधारित होते हैं। यहाँ यह ध्यान रहे कि समंकों के परिकलन में जो गलतियाँ होती हैं वे सांख्यिकीय त्रुटियाँ नहीं होती। अपरिशुद्धता जो जोड़, घटा, गुणा, भाग के कारण होती हैं वह सांख्यिकीय त्रुटियाँ नहीं होती, बल्कि उन्हें अशुद्धियाँ कहा जाता है। क्योंकि सांख्यिकी में अनुमानित मूल्यों का प्रयोग किया जाता है, इसलिए सांख्यिकीय त्रुटियों का होना अपरिहार्य है। इन्हें पूर्णतः समाप्त नहीं किया जा सकता। इनका ज्ञान होने पर इन्हें यथासंभव कम अवश्य किया जा सकता है। सर्वेक्षण में अनेक प्रकार की त्रुटियाँ हो सकती हैं, जिन्हें हम दो मुख्य भागों में बांटते हैं। पहला प्रतिचयन त्रुटियाँ तथा दूसरा अप्रतिचयन त्रुटियाँ। आइए इन पर विस्तार से चर्चा करते हैं। प्रतिचयन त्रुटियाँ क्या होती हैं? प्रतिदर्श के आधार पर समष्टि के बारे में निष्कर्ष प्राप्त करने में जो त्रुटियाँ उत्पन्न होती हैं उन्हें प्रतिचयन त्रुटियाँ कहा जाता है।
प्रतिदर्श की इकाइयों के चुनाव में पक्षपात या अभिनत के कारण प्रतिदर्श त्रुटियाँ उत्पन्न होती हैं। यह त्रुटियाँ इसलिए होती हैं क्योंकि एक समष्टि का अध्ययन उसके केवल एक हिस्से या प्रतिदर्श पर आधारित होता है। यदि किसी जांच में समस्त समष्टि का अध्ययन किया जाए तो इससे प्रतिचयन त्रुटियों को समाप्त किया जा सकता है। ऐसा भी देखा गया है कि यदि एक समष्टि के दो या दो से अधिक प्रतिदर्श यादृच्छिक प्रतिचयन विधि द्वारा चुने जाएं तो उनके परिणाम एक जैसे नहीं होते। यहाँ तक कि दोनों प्रतिदर्श के निष्कर्ष समष्टि के निष्कर्ष से भिन्न हो सकते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि चुने गए दोनों प्रतिदर्श की इकाइयाँ समरूप नहीं होती। सरल शब्दों में कहें तो प्रतिचयन त्रुटियों से अभिप्राय समष्टि एवं प्रतिदर्श के निष्कर्षों की भिन्नता से होता है। यह यह अनिवार्य है कि दोनों के निष्कर्ष एक ही गणना प्रणाली से निकाले गए हों। प्रतिचयन त्रुटियों की मात्रा विभिन्न प्रतिदर्शों में भिन्न हो सकती है। प्रतिदर्श का चुनाव कितनी भी सावधानी से किया जाए, फिर भी प्रतिचयन त्रुटि त्रुटियों की संभावना से बचा नहीं जा सकता है। हाँ, इसी सर्वेक्षण की उपयुक्त योजना बनाकर कम अवश्य किया जा सकता है। अप्रतिचयन त्रुटियां प्रतिचयन त्रुटियों की अपेक्षा अधिक गंभीर होती है। ऐसा इसलिए होता है कि प्रतिचयन त्रुटियों को बड़े आकार के प्रतिदर्श लेकर कम किया जा सकता है, पर अप्रतिचयन त्रुटियों को कम करना असंभव है, चाहे प्रतिदर्श का आकार बड़ा ही क्यों ना रखा जाए। अप्रतिचयन त्रुटियों में पक्षपातपूर्ण त्रुटियां तथा गलती या अशुद्धि दोनों शामिल होती है। यह त्रुटियां संयोगात्मक या आकस्मिक नहीं होती। आइए अब हम अप्रतिचयन त्रुटियों के कुछ उदाहरणों पर चर्चा करते हैं। पहला, आंकड़े अर्जन की त्रुटियां। यह त्रुटियां उत्तर को गलत लिखने के कारण उत्पन्न होती है। उदाहरण के लिए 18 के स्थान पर इक्यासी लिख देना। दूसरा, अनुत्तर संबंधी त्रुटियां। इस प्रकार की त्रुटियां तब उत्पन्न होती हैं जब शोधकर्ता प्रतिदर्श सूची में सूचीबद्ध उत्तरदाता से संपर्क स्थापित नहीं कर पाता या प्रतिदर्श सूची का कोई व्यक्ति उत्तर देने से मना कर देता है। ऐसे मामलों में प्रतिदर्श प्रेषण को प्रतिनिधि प्रतिदर्श नहीं माना जा सकता। तीसरा, प्रतिदर्श अभिनति। यादृच्छिक प्रतिचयन द्वारा चयन किए गए प्रतिदर्श में कुछ ऐसी इकाइयाँ भी हो सकती हैं जिनसे सूचनाएं प्राप्त करना कठिन हो तथा शोधकर्ता इनके स्थान पर समष्टि की कुछ अन्य इकाइयों को प्रतिस्थापित कर दे।
यदि इन इकाइयों का चयन यादृच्छिक प्रतिचयन द्वारा नहीं किया गया है तो अभिनत उत्पन्न हो सकता है। कई बार ऐसा होता है कि उत्तरदाता कुछ प्रश्नों के उत्तर नहीं देता तथा शोधकर्ता स्वयं इन सूचनाओं को भर देता है। इससे अभिनत उत्पन्न हो सकता है। इस प्रकार अब आप सर्वेक्षण की पूर्ण योजना तथा सभी बिंदुओं को समझ गए हैं। यह आवश्यक नहीं कि शोधकर्ता सर्वेक्षण से प्राप्त आंकड़ों के आधार पर ही अनुसंधान करे। आइए हम द्वितीयक आंकड़ों के स्रोतों के बारे में चर्चा करते हैं। किसी देश या राज्य की सभी नीतियाँ और योजनाएँ आंकड़ों पर आधारित होती है। राष्ट्रीय तथा राज्य स्तर पर ऐसी संस्थाएँ होती हैं जो सांख्यिकीय आंकड़ों को संग्रहित, संशोधित या सारणीकृत करती हैं। इनका उद्देश्य शुद्ध तथा विश्वसनीय आंकड़े उपलब्ध कराना होता है। इनमें से राष्ट्रीय स्तर की कुछ मुख्य संस्थाएँ हैं भारत की जनगणना, सेंसस ऑफ इंडिया, राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन एनएसएसओ, केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन सीएसओ, भारत का महापंजीकार आरजीआई, वाणिज्यिक सतर्कता एवं सांख्यिकीय महानिदेशालय डीजीसीआईएस तथा श्रम ब्यूरो आदि। दूसरा अध्याय आंकड़ों का संग्रह इसी चर्चा के साथ समाप्त होता है।